जीत के एकदम मुहाने पर खड़ा है रेस्क्यू ऑपरेशन जो पिछले 12 दिन से चल रहा है। और मैं आपको एक बार और बता दूं कि अभी अगर मशीन काम नहीं कर रही है, कुछ तकनीकी फॉल्ट आया था उसको सुलटा लिया गया है। हो सकता है थोड़ी देर में मशीन काम करना शुरू कर दे, लेकिन जिलाधिकारी अभिषेक रोहेला का दावा है कि मशीन ने अपना काम शुरू कर दिया है। हो सकता है कि प्रारंभिक लेवल पर उस वो मशीन शुरू हो गई हो, चूँकि मशीन का खुद में स्टार्ट होना भी एक काम होता है। और इसके अलावा तकरीबन 10 से 12 मीटर का पड़ाव बचा हुआ है। 10-12 मीटर की दूरी पर जहां तक पाइप बिछा है वहां से 10-12 मीटर आगे की दूरी पर वो 41 लोग इंतज़ार कर रहे हैं बाहर निकलने का। जो बारहवां दिन है, जिन्हें 12 दिन से इस अंधी सुरंग में कैद है, उन्हें भले ही पौष्टिक आहार भी मिलना शुरू हो गया हो, बेसिक चीज़ें भी मिलनी, बेसिक एसेंशियलिटी जो है वो उनको भी मिलना, वो भी उपलब्ध होनी शुरू हो गई हो, लेकिन सुरंग तो सुरंग ही होती है। वो बाहर निकलने के लिए आतुर हैं लोग, उनका इंतज़ार कर रहे हैं। यही कौतूहल है कि ये जो 12 मीटर की 10, 10 से 12 मीटर की दूरी है ये कब पूरी होगी। ऐसा ये, ये अभियान बिल्कुल जीत से पहले वाले पायदान पर खड़ा है, लेकिन रुका हुआ है। जैसे ही ये चलेगा तो जीत इनके पास होगी, बाजी पलट जाएगी, ये लोग सब बाहर आएंगे जो तकरीबन 12 दिन से कैद है। अभी थोड़ी देर में मुख्यमंत्री यहाँ पर पहुँचने वाले हैं, जनरल वी के सिंह पहुँचने वाले हैं। अंदर अभी टनल में जिलाधिकारी के नेतृत्व में एक एक्सपर्ट की टीम अंदर सुबह से पूरा कैंप कर रही है। जिलाधिकारी सुबह छः बजे से उस टनल, टनल में हैं। इसके अलावा एसडीआरएफ के कमांडेंट और तमाम लोग वहां पर चले गए हैं। जो ज़रूरी जो दस्ते हैं उनको अंदर सब बुला लिया गया है। अभी किसी भी समय मतलब ये एक खबर आ सकती है कि ये ऑपरेशन पूरा हो रहा है और रेस्क्यू करके उन लोगों को निकाल लिया गया है जो 12 दिन से इस सुरंग में फंसे हुए हैं। अपने सहयोगी कैमरामैन सोनी कुमार के साथ न्यूज़ स्टेट के लिए सिलक्यारा बैंड से अजीत सिंह राठी।